Assalamu alaikum Friends, Inaayah's Kitchen में आप सबका इस्तकबाल है। आज मैं आपके लिए ले आई हूँ Shahi Mutton korma, इतनी टेस्टी डिश। तो चलिए उसकी रेसिपी देखते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को दबाइए ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोस की मालूमात सबसे पहले आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। Shahi Mutton korma बनाने के लिए हमने यहाँ पर वन एंड हाफ के जी मटन लिया है, यानी डेढ़ किलो हमने यहाँ पर बकरे का गोश्त लिया है। उसे अच्छी तरह से धोकर क्लीन किया है। अब हम उसमें वन टीस्पून सॉल्ट डालेंगे, हाफ टी स्पून टर्मरिक पाउडर और कुछ खड़े गरम मसाले हम उसमें डालेंगे। तो चलिए देखते हैं खड़े गरम मसाले कौन से डालने हैं। हमने यहाँ पर half teaspoon black cumin seed, two piece cardamom, three piece black pepper, two piece cinnamon stick, two piece bay leaf और थ्री पीस क्लोव हम इसमें डालेंगे। तो इस तरह से हमने खड़े गरम मसाले भी उसमें डाल चुके हैं। तो चलिए उसे थोड़ा मिक्स करते हैं, थोड़ा अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हम उसे। अब हम उसमें one teaspoon ginger garlic paste डालेंगे। जिंजर गार्लिक पेस्ट डालने के बाद उसे हम दोबारा अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम उसमें half cup of water add करेंगे। वाटर ऐड करने के बाद हम उसे दोबारा अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और कुकर का लीड बंद कर देंगे। कुकर का लीड बंद करने के बाद हम कुकर को गैस पर रखेंगे। अब हम गैस का फ्लेम स्टार्ट करेंगे और हाई फ्लेम पर टू सीटियाँ और लो फ्लेम पर वन सीटी लेंगे। वन सीटी होने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और उसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। कुकर ठंडा होने तक चलिए देखते हैं हमें किन इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम हाफ बाउल कर्ड लेंगे। उसके अलावा one teaspoon crushed almond, two teaspoon ginger garlic paste, one teaspoon crushed cashew nut, two medium size fried onion, Two medium size chop tomatoes. यहाँ पर हमने सैफरॉन वाटर लिया है। सैफरॉन को हमने पानी में डालकर अच्छी तरह से उसे मिक्स होने दिया है। उसके अलावा रोस्टेड कोकोनट, यहाँ पर हमने खोबरे को भून कर लिया है। कोरिएंडर लीव्स, हरा धनिया लिया है हमने यहाँ पर। उसी के साथ हमने यहाँ पर मिंट भी लिया है। इसके अलावा हमने यहाँ पर सफ़ेद तिल, मगज बीज और काजू कनी लिया है। चलिए कुछ मसाले देखते हैं। मसालों में हमने यहाँ पर हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर लिया है, one teaspoon red chilli powder, one teaspoon coriander powder, one teaspoon masala और वन टीस्पून सॉल्ट लिया है। शाही korma बनाने के लिए हमें इन तमाम इंग्रेडिएंट की ज़रूरत होगी। तो चलिए उसका बैटर तैयार कर लेते हैं। बैटर तैयार करने के लिए हमने यहाँ पर एक मिक्सी का पॉट लिया है। अब हम उसमें भुना हुआ खोबरा डालेंगे। उसी के साथ हम उसमें फ्राइड ओनियन डालेंगे। ओनियन डालने के बाद हमने जो फाइन चॉप करके टोमेटोज़ रखे थे वो टोमेटोज़ हम उसमें डालेंगे। टोमेटोज़ डालने के बाद हमने जो काजू कनी, मगज बीज और बारीक तिल जो हमने रखी थी वो भी हम उसी में डालेंगे। इन तमाम इंग्रेडिएंट का हमें बहुत ही अच्छा, बहुत ही थिक हमें उसका बैटर तैयार करना है। इसके अलावा हम यहाँ पर जो काजू क्रश्ड किए हुए थे वो भी उसमें डालेंगे। उसी के साथ हमने जो बादाम क्रश्ड किए थे वो भी हम उसी में डालेंगे। अब हम उसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे। जिंजर गार्लिक पेस्ट डालने के बाद हमने जो हरा धनिया और जो मिंट यानी पुदीना जो हमने रखा था धोकर अच्छी तरह से क्लीन करके, वो भी हम उसी में डालेंगे। लेकिन पूरा नहीं डालेंगे, आधा ही डालेंगे, क्योंकि आधा हमें ऊपर से गार्निश करने के लिए भी रखना है।
अब हम उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और मिक्सी का पॉट बंद कर देंगे और उसका बहुत ही बारीक और अच्छा सा पेस्ट तैयार करेंगे। आप देख सकते हो हमने उसे ग्राइंड कर लिया है, कितना थिक और कितना अच्छा उसका बैटर तैयार हुआ है। इसी तरह से आपको भी तैयार करना है, जब भी हमारा Shahi Mutton korma बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो चलिए गैस का फ्लेम स्टार्ट करते हैं और जिसमें हमें Shahi Mutton korma बनाना है वो एक कंटेनर हम उस पर रखेंगे। जब हमारा बर्तन अच्छी तरह से गर्म हो जाए तब हम उसमें हंड्रेड ग्राम ऑयल डालेंगे। हमें korma बनाना है तो उसमें अच्छी तरी चाहिए हमें, इसलिए हम थोड़ा ऑयल ज़्यादा ही डालेंगे। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो हमने जो बैटर तैयार किया था वो बैटर हम उसमें डालेंगे। बैटर डालने के टाइम हमारा गैस का फ्लेम लो रहेगा। उसे डालने के बाद हम अच्छी तरह से उसे मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम हाई करेंगे और हाई फ्लेम पर हम उसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। हम उसे कंटिन्यू चलाते हुए मिक्स करेंगे जब तक कि हमारा जो मसाला है वो अच्छी तरह से ब्राउनिश ना हो जाए। आप देख सकते हो हमारा मसाला कितनी अच्छी तरह से ब्राउन हो चुका है। तो चलिए अब हम उसमें थोड़ा सा कर्ड डालते हैं। दही डालने के बाद हम उसे दोबारा अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। हम उसे कंटिन्यू चलाते हुए अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जब वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तब हमने जो सैफरॉन वाटर रखा था वो हम उसमें डालेंगे और उसे दोबारा अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। हाई फ्लेम पर हमने स्टार्टिंग में भुना था उसे, अब हम मीडियम फ्लेम पर उसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब हम उसमें कुछ मसाले डालेंगे जो हमने निकाले थे, वो तमाम मसाले हम उसमें डालेंगे। मसाले डालने के बाद हम उसे दोबारा अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जब हमारे मसाले का पूरी तरह से ऑयल नज़र आने लग जाए, जैसे कि आप देख सकते हो अच्छी तरह से ऑयल नज़र आ रहा है। इस स्टेज पर हमने जो मटन उबाल कर रखा था, जो अच्छी तरह से हमने बॉईल किया था, वो मटन हम उसमें डालेंगे और उसमें जो पानी होता है वो भी हम उसी में डालेंगे और उसे दोबारा अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम हमारे korma को लो फ्लेम पर अच्छी तरह से तरी आने देंगे।
लो फ्लेम पर भी हमारा korma जब अच्छी तरह से बॉईल होना स्टार्ट हो जाए तो हमने जो हरा धनिया और मिंट रखा था वो हम इसमें डालेंगे। तो देखा आपने कितनी अच्छी तरह से हमारा korma रेडी है। चलिए उसे सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। इस तरह का Shahi Mutton korma अगर आप मेहमानों को खिलाएंगे, जो अपने ख़ास मेहमान होते हैं, अगर आप उनको इस तरह से korma पेश करेंगे तो हमारे मेहमान तो उंगलियां चाटते रह जाएंगे और सबको इस तरह का korma इंशाल्लाह बहुत पसंद आएगा। तो आप भी ट्राई कीजिए और इस तरह का korma ज़रूर बनाइए। तो चलिए हम हमारे कोरमे को ज़रा गार्निश कर लेते हैं। तो हम हमारे कोरमे को थोड़ा हरा धनिया से गार्निश कर लेते हैं। तो देखिए आप गार्निश करने के बाद तो और भी खूबसूरत नज़र आ रहा है। तो इस तरह से पेश है हमारा टेस्टी और delicious Shahi mutton korma. Thanks for watching.